भाजपा नेता चंद्रकांत पाटिल पर हुई सियाही फेक को लेकर महाराष्ट्र की राजनीति अब गर्मा गई है और इसके विरोध में कल्याण में भाजपा पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन भी किया।
चंद्रकांत दादा आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं।
पुणे में बीजेपी नेता और शिंदे सरकार के मंत्री चंद्रकांत पाटिल ने महापुरुषों के बारे में एक बयान दिया था, जिसका विरोध करते हुए को पुणे के पिंपरी चिंचवड़ में समता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने चंद्रकांत पाटिल के मुंह पर स्याही फेंकी थी। इस घटना को लेकर राज्य के भाजपा कार्यकर्ताओं में आक्रोश है। कल्याण के शिवाजी चौक पे बीजेपी के पूर्व विधायक नरेंद्र पवार की अगुवाई में कार्यकर्ताओं ने स्याही फेंक घटना का विरोध करते हुए प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के दौरान कार्यकर्ताओं ने चंद्रकांत पाटिल के समर्थन में नारेबाजी की। वहीं स्याही फेंक घटना का ठिकरा महाविकास अघाड़ी पर फोड़ते हुए शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस तीनों पार्टियों को निचले स्तर की राजनीति करते हुए बताया गया है और ये तमाम आरोप पूर्व विधायक नरेंद्र पवार ने लगाया है। Metro Mumbai के लिए ज्योति यादव के साथ संवाददाता सुनील शर्मा की रिपोर्ट।